हेलो बच्चों, welcome back to new lecture. आज हम जो टॉपिक करने वाले हैं उसका नाम है singular points and double points. तो हम singular points और double points से रिलेटेड सभी के सभी क्वेश्चंस को करेंगे और इनके बारे में हम जानेंगे। तो इसमें होता है कि इसमें हमने क्वेश्चन जो हमको आता है ना, हमने इनमें से हमने आ, दो चीज़ें डिटरमाइन करनी होती हैं। तो हमने सबसे पहले तो पोजीशन ऑफ double points करना होता है डिटरमाइन, और एक करना होता है हमने nature of double point और nature ऑफ curve. ठीक है, हमने दो चीज़ें हमने डिटरमाइन करनी होती हैं। तो इससे पहले आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, singular point क्या होता है, मल्टी पॉइंट क्या होता है, double point क्या होता है। और नेचर जो होता है ना वो तीन टाइप का होता है, या तो वो होता है node, या तो वो होता है cusp, या तो वो होता है conjugate point. तो यहाँ पर ये डेफिनेशन लिखी हुई है, आप इनको पढ़ लेना, इनको रीड कर लेना आप एक बार। ये है क्लासिफिकेशन ऑफ double points. तो यहाँ पर देखो, ये जो हम जब नेचर करेंगे ना, हम जब नेचर बताएंगे तो वहाँ पर हमारे पास तीन केस बनते हैं, या तो होगा वो node, या तो होगा वो cusp, या तो होगा वो conjugate point. तो आप इनके बारे में पढ़ लीजिए, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं इनको डिटेल में डिस्कस करवाऊँ। तो जैसा आपको पता है कि हम टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले स्टेप्स बताते हैं कि उनसे रिलेटेड हमने क्वेश्चंस को कैसे सोल्व करना है। तो जल्दी से मैं इसके भी स्टेप्स बताऊंगा, आप उन स्टेप्स को नोट कर लेना, उनसे रिलेटेड हम इसके हर एक क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ईजी से स्टेप्स हैं। तो चलिए मैं जल्दी से उन स्टेप्स को लिख देता हूँ। टॉपिक का नाम है singular point and double point. तो अभी हमने इनके बारे में मैंने जो अभी आपको स्टेप्स बताने हैं, आप उनको नोट कर लेना। हम उन्हीं स्टेप से सभी के सभी क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले मैं स्टेप फर्स्ट लिख देता हूँ, स्टेप फर्स्ट। तो हम स्टेप फर्स्ट को डिस्कस करेंगे। स्टेप फर्स्ट में हम क्या करेंगे, आ, हमने पांच चीज़ें डिटरमाइन करेंगे। क्या करेंगे हम, curly f over curly x. ये देखो, ये पार्शियल डिफरेंशिएट किया है। एफ क्या है यहाँ पे, एफ जो वो कर्व है, कोई हमको जो कर्व दी हुई होगी ना, हमने उसको with respect to x partial differentiate कर देना है। ठीक है, और इसी को हम वाई के साथ भी करेंगे, इसी कर्व को डिफरेंशिएट। एफ क्या है, कर्व है। ठीक है, पार्शियल डिफरेंशिएट कर दिया हमने। ये जो हमने दो चीज़ें निकाली ना, ये फर्स्ट एंड सेकंड, ये जो दो चीज़ें होंगी ये double points को डिटरमाइन करने के लिए हैं। ठीक है, डबल double points की पोजीशन निकालने के लिए ये वाले दो चीज़ें हमने निकाल दी। ठीक है, हम इनसे और इससे आगे क्या करेंगे, हम हम इनको डबल डेरिवेट कर देंगे, पार्शियल डिफरेंशिएट करेंगे। ठीक है, और इसको भी कर देंगे curly square f over curly y square. ठीक है, ये चार चीज़ें आ गई। और पांचवी चीज़ है curly square f over curly x curly y. ठीक है, तो इन दोनों पॉइंट से हम करेंगे double points की पोजीशन को डिटरमाइन। और ये जो है हमारे पास जो आगे के मैंने जो तीन निकाले हैं ना, यहाँ पर ये जो डबल डेरिवेटिव है और यहाँ पर ये curly square f over curly x curly y है ना, इन तीनों से हम निकालेंगे उसका नेचर। ठीक है, तो इनके जो एक फॉर्मूला होता है नेचर निकालने के लिए, मैं वो लिख दूंगा आगे। बट यहाँ पर देखिए, आप इसको भी निकालोगे, इसको भी निकालोगे, ये डबल डेरिवेटिव है, आप इनको भी निकालोगे। बट यहाँ पर अभी आपने क्या करना है, बच्चे यहाँ पर कन्फ्यूज़ हो जाते हैं, तो यहाँ पर इसको आप कैसे निकालोगे, देखो मैं यहाँ पर लिख लिख देता हूँ कि curly square f over curly x curly y, इसका मीनिंग क्या है। तो आप इसको कैसे करोगे, इसको किस तरह से डिफरेंशिएट करोगे, पार्शियल डिफरेंशिएट, और इसकी वैल्यू कैसे निकालोगे। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, curly over curly y of curly over curly x, ठीक है, curly f over curly x, ठीक है। जब आप इसको और इसको डेरिवेट करोगे तो आपके पास इसकी वैल्यू आ जाएगी ना, देखो curly square f curly x curly y, ठीक है। मतलब क्या है, जो आपके पास ये वाली जो वैल्यू होगी ना, ये वाली जो वैल्यू होगी, आपने इसी को ही दोबारा से पार्शियल डिफरेंशिएट करना है वाई के साथ, तो आपके पास ये वाली वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। सिंपल सा था ना कंसेप्ट ये। तो बच्चे यहीं पर कंफ्यूज हो जाते हैं, तो यहाँ पर इसका जो सोल्यूशन होगा वो इस तरह से होगा। तो ये स्टेप फर्स्ट हो गया और इसका स्टेप टू है, स्टेप सेकेंड, छोटे छोटे से स्टेप्स हैं बस। अभी ये जो है ना स्टेप सेकंड, इसमें हम करेंगे नेचर को डिटरमाइन, ठीक है। ये पहले वाले में हमने पोजीशन कर ली डिटरमाइन, या जो double points हैं हमने उनको डिटरमाइन कर लिया है। अब हम स्टेप सेकंड में हम करेंगे नेचर को डिटरमाइन, ठीक है। नेचर को डिटरमाइन करने के लिए क्या करेंगे हम, मैं इसको डी के साथ रिप्रेजेंट कर रहा हूँ नेचर को। जो हमारे पास जो डी है ना, डी को हम करेंगे करली स्क्वायर, ये देखो जो ये वाला होगा ना curly square f curly x curly y, हम इसको लिखेंगे पहले करली एक्स करली वाई, ठीक है। इसका हम कर देंगे स्क्वायर और इसमें से हम माइनस कर देंगे, ये जो डबल डेरिवेटिव वाले हैं इनका प्रोडक्ट करके हम इसको माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर आ जाएगा curly square f over curly x square into curly square f over curly y square, ठीक है। ये है फॉर्मूला नेचर को डिटरमाइन करने के लिए, इजी सा है। मैंने इसलिए तो आपको पहले बोल दी थी कि आपने पांच चीज़ें निकाल लेनी है, फिर बस आपने फॉर्मूले में वैल्यू को पुट करना है और आपके पास आ जाएगा। बट हाँ, जब हम पोजीशन को निकालेंगे ना, पोजीशन को निकालने के लिए हमने क्या करना है, यहाँ पर ये जो हमने पोजीशन निकालनी है, पोजीशन के लिए मैंने आपको बोला था ये पहले दो पॉइंट्स हैं, तो पहले दो पॉइंट्स को हम क्या करेंगे, इन दोनों को जीरो को इक्वल करेंगे तो हमारे पास पोजीशन आएगी, ठीक है। क्या करेंगे, curly f over curly x, इसको भी हम जीरो के इक्वल कर देंगे तो मेरे पास एक एक पॉइंट आ जाएगा ना, मतलब एक्स के लिए, एक्स या वाई के लिए एक पॉइंट आएगा, ठीक है। और यहाँ पर भी जब हम curly f over curly y को जीरो के इक्वल कर देंगे तो हमारे पास एक्स और वाई दो पॉइंट्स आ जाएंगे, ठीक है। एक्स और वाई दो पॉइंट्स आ जाएंगे, और या तो यहाँ पर दो से ज़्यादा भी आ सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखो हमने जब ये फॉर्मूले में हमने जब वैल्यूज़ पुट करनी है ना, ये वाली जो पांच वैल्यूज़ मैंने लिखी हैं, जब हम इनमें से जब हम ये वाली तीन वैल्यूज़ जब हम यहाँ पर पुट करेंगे ना, तो हमने इनको पुट करने से पहले यहाँ पर हमने एक्स और वाई की जो हमने पॉइंट निकाले हैं हमने उनकी वैल्यू पुट करनी है, तो फिर हमने यहाँ पर करनी है पुट। मान लीजिए कि यहाँ पर आपको पता है कि मैंने यहाँ पर एक्स वाई लिखा है, एक्स वाई की कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी, कोई कांस्टेंट वैल्यू आएगी। तो यहाँ पर मान लीजिए कि टू एंड थ्री आ जाता है। अब यहाँ पर जब हमारे पास ये जो curly square f over curly x square है, यहाँ पर हमारे पास कोई इक्वेशन होगी, मान लीजिए वो कुछ भी हुई हो, होगी या six x square plus five हो जाएगी, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं six x square plus five होगी ना, तो आप क्या करोगे, एक्स की आपके पास वैल्यू क्या है, टू है, ठीक है, six x square plus five होगी अगर तो, तो देखो यहाँ पर एक्स की वैल्यू टू है ना, तो आप एक्स की जगह टू भर दोगे तो यहाँ पर आ जाएगा six into four plus five, तो यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी फोर प्लस फाइव, तो ये हमारे पास बन जाएगा ट्वेंटी नाइन। तो समझिए मतलब आपके पास जो इसकी जो वैल्यू आएगी फिर वो ट्वेंटी नाइन आएगी। तो आपने वो कांस्टेंट वैल्यूज़ को यहाँ पे पुट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ रहे हो ना, मतलब यहाँ पर जब आप कांस्टेंट वैल्यूज़ को पुट करोगे तो आपके पास कोई जो वैल्यू आएगी वो कांस्टेंट आएगी। तो आपके पास यहाँ पर तीन केस बनेंगे, या तो वो जो कांस्टेंट वैल्यू होगी वो जीरो से बड़ी होगी, या तो जीरो के इक्वल होगी, या तो जीरो से छोटी होगी। तो अब यहाँ पर अगर ना जो डी की जो वैल्यू है, ठीक है, वो अगर ज़ीरो से बड़ी आ जाती है, अगर वो ज़ीरो से बड़ी आती है तो वो होगा node, सिंपल सा है, यहीं पर आपको नेचर का पता चल जाएगा। डी की अगर वैल्यू होती है जीरो से बड़ी तो वो बन जाएगा Node, या तो इसको हम बोल देते हैं conjugate point. दोनों अलग अलग चीज़ होती है, Node और conjugate point दोनों अलग अलग चीज़ें होती हैं, बट हम ज़्यादातर केसेस में अगर जब डी जो है वो जीरो से बड़ा होता है तो हम उसको Node ही लिखते हैं, conjugate point भी हो सकता है, ठीक है। और अगर डी की वैल्यू आ जाती है ज़ीरो के इक्वल तो हम क्या लेते हैं उसको, हम उसको cusp मानते हैं, ठीक है। जब डी की वैल्यू ज़ीरो के इक्वल आती है तो हम वो cusp होता है, ठीक है। और ये conjugate point भी हो सकता है, conjugate point भी हो सकता है, बट हम ज़्यादातर केसेस में हम इसको cusp ही लेते हैं। और अगर डी की वैल्यू आ जाती है ज़ीरो से छोटी तो वो क्या होगा, डी की अगर वैल्यू ज़ीरो से छोटी हो जाती है तो हमारे पास सीधे वो conjugate point ही होगा, वो हमेशा ही conjugate point होगा, ठीक है। तीन के यहाँ पर जो मैंने आपको दो स्टेप्स बताए, दो स्टेप्स में मैंने सब कुछ कवर कर दिया है। आपने क्या करना है, पांच चीज़ें निकालनी है। पहली वाली दो चीज़ों को जब आप जीरो के इक्वल करोगे तो आपके पास पॉइंट आ जाएंगे, और उन पॉइंट्स को आप इस फॉर्मूले में लगाने से पहले उनको उन पॉइंट्स को आप जब इन वैल्यूज़ में पुट करोगे तो इस फॉर्मूले में जब आप उन वैल्यूज़ का आप यूज़ करोगे ना तो आपके पास डी की तीन पॉसिबल केसेस आएंगे, या तो जीरो से बड़ा होगा, या जीरो से इक्वल होगा, या जीरो से छोटा होगा। तो यहाँ पर जब जीरो से बड़ा होगा तो वो Node होगा, जीरो के इक्वल cusp होगा, और जीरो से छोटा होगा तो वो conjugate point ही होगा हमेशा। तो यहाँ से आप नेचर को डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ईजी सा, अब हम एक क्वेश्चन लेते हैं और क्वेश्चन के थ्रू हम इसको सोल्व करते हैं। अब देखो क्वेश्चन जो है ना, ये जो क्वेश्चन है ना, ये एग्जाम में भी कई बार आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है x cube plus two x square plus two x y minus y square plus five x minus two y is equal to zero, ठीक है। हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, ये हमारे पास कोई कर्व दी हुई है ना, तो इसमें हमको क्वेश्चन में हमको बोला गया है कि आपने यहाँ पर इसकी आपने शो करना है कि ये जो है वो cusp है, इसका जो नेचर है वो cusp है, ठीक है, और आपने इसके जो डिटरमाइन करने हैं double points, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, मैंने आपको बोला था कि सबसे पहले स्टेप में हमने पांच चीज़ें निकालनी है, और पांच में से जो पहली दो चीज़ें होंगी वो पॉइंट्स के लिए होंगी, और अगली तीन चीज़ें को जब हम यूज़ करेंगे वो हम नेचर के लिए करेंगे। तो हम सबसे पहले कर देंगे इसको पार्शियल डिफ्रेंशिएट, इसको मैंने एफ मान लिया, ठीक है, कर्व को कर लिया एफ ओवर कर लिया एक्स निकालेंगे तो हमारे पास आ जाएगा three x square plus four x plus, इसको जब हम करेंगे तो यहाँ से ना वाई जो होगा वो कांस्टेंट मानते हैं, पार्शियल डिफ्रेंशिएट का आपको पता है ना, वाई इसमें कांस्टेंट मानेंगे, सिर्फ एक्स वाली टर्म को हम करेंगे डिफ्रेंशिएट। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा टू वाई ना, क्योंकि एक्स को जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वो वन बन जाएगा, तो यहाँ पर सिर्फ टू वाई आएगा, और आगे यहाँ पर आ जाएगा प्लस फाइव, और ये वाली जो दो टर्म है ये वाई वाली हैं तो ये कांस्टेंट ही है, और कांस्टेंट की जब आप डेरिवेट करोगे तो वो जीरो हो जाएगा, तो इनको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमारे पास ये आ जाएगा, और हम निकालेंगे curly f over curly y भी। तो यहाँ पर देखो जब हम वाई के साथ करेंगे ना इसको पार्शियल डिफरेंशिएट, तो वाई वाली टर्म को करेंगे, यहाँ पर हम करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा two x and minus सॉरी यहाँ पर माइनस टू वाई एंड यहाँ पर आ जाएगा माइनस टू। तो ये हमारे पास आगे curly f over curly x और ये आगे curly f over curly y. अब हमने क्या करना था, मैंने आपको बोला था पॉइंट्स निकालने के लिए भी आपने क्या करना है, इन दोनों को जीरो के इक्वल कर देना है। तो यानी कि हम क्या करेंगे, curly f over curly x को भी हम जीरो के इक्वल करेंगे और curly f over curly y को भी हम जीरो के इक्वल करेंगे। तो <clears throat> जब हम इसको जब हम जीरो के इक्वल करेंगे, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, यहाँ पर आ जाएगा three x square plus four x plus two y plus five is equal to zero. और यहाँ पर हम जब इसको ज़ीरो के इक्वल करेंगे, ये वाले two x minus two y minus two, sorry आपको दिख रहा है क्या, इज इक्वल टू ज़ीरो। इसको भी हमने ज़ीरो के इक्वल कर दिया, इसको भी हमने ज़ीरो के इक्वल कर दिया। अब हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, देखो हमने इन दोनों इक्वेशन को सोल्व करके x और y की वैल्यू निकालनी है हमने, ठीक है। तो जब हम यहाँ से देखो, यहाँ से हम इसको सोल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से टू कॉमन ले लेंगे। जब हम टू टू कॉमन लेंगे तो हमारे पास बचेगा यहाँ से x minus y minus one is equal to zero, और x की वैल्यू को हम लिख सकते हैं y प्लस वन। अब इस x की वैल्यू को हम इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, इसको हम टू मान लेते हैं, equation number two and equation number three इसको मान लेते हैं। तो x की वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर टू में पुट करेंगे। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ putting the value of value of x in equation number two. Easy सा कंसेप्ट है। तो जब हम इस वैल्यू को इक्वेशन नंबर टू में पुट करेंगे तो हम यहाँ पर लिख देंगे थ्री वाई प्लस वन का whole square plus four, x की जगह वाई प्लस वन लिख देंगे, plus two y plus five is equal to zero. अब देखो यहाँ पर ये सारे के सारे जो इक्वेशन है ना, इसमें पूरा का पूरा वेरिएबल जो वाई बन गया है, ठीक है। अब हम इसको सोल्व करने के लिए हमें आसानी होगी। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगा देते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा a square plus b square plus two a b plus four y plus four plus two y plus five is equal to zero. तो यहाँ पर हम जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा थ्री वाई स्क्वायर और यहाँ पर बन जाएगा थ्री। अब यहाँ पर थ्री ये है और five plus four nine, nine plus three twelve बन जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा प्लस ट्वेल्व। एंड यहाँ पर देखो जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो बन जाएगा six y, six y plus four y ten y बन जाएगा और ये ट्वेल्व वाई बन जाएगा, ठीक है, प्लस ट्वेल्व वाई। मैं यहाँ पर ट्वेल्व वाई बन रहा है तो मैं यहाँ ट्वेल्व वाई को यहाँ पर लिख देता हूँ और ये ट्वेल्व ये वाला यहाँ पर आ जाएगा। This is equal to zero. अब यहाँ पर देखो हमारे पास बन गई है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। और सॉरी मैं इसको थोड़ा सा इसको और सिंप्लीफाई कर सकता हूँ मैं। तो यहाँ से जब मैं थ्री को कॉमन ले लूँगा तो यहाँ पर आ जाएगा y square plus four y plus four is equal to zero, ठीक है। ये बन जाएगी हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब हम इसको यहाँ से सॉल्व करके y की वैल्यू निकाल सकते हैं और y की वैल्यू को जब हम यहाँ पर पुट करेंगे x में Y की वैल्यू को जब हम x में पुट करेंगे तो हमारे पास x की वैल्यू भी आ जाएगी। तो चलिए जल्दी से इसको हम सोल्व कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके फैक्टर बनाएंगे तो यहाँ पर बन जाएगा y square plus two y plus two y बन जाएगा ना four y square, four y square, और यहाँ पर प्लस करने पर फोर वाई, तो यहाँ पर आ जाएगा four is equal to zero. Y को कॉमन लेंगे वाई प्लस टू, यहाँ पर हम टू को कॉमन लेंगे, यहाँ पर बन जाएगा वाई प्लस टू, यानी कि हमारे पास आया y plus two and y plus two is equal to zero. Y की हमारे पास वैल्यू आई minus two and minus two. और आपको पता है ना, जब यहाँ पर जितने यहाँ पर पावर होती है उतने ही हमारे पास यहाँ पर इसके रूट्स आते हैं। तो यहाँ पर टू रूट्स आए हैं बट ये दोनों इक्वल हैं, या तो यानी कि यहाँ पर y की एक ही वैल्यू है, y की एक ही वैल्यू है वो है माइनस टू, ठीक है, y की एक ही वैल्यू वो है माइनस टू। अब हम माइनस टू को यहाँ पर पुट करेंगे x वाले में, ठीक है, x is equal to y plus one में। तो यहाँ पर हमारे पास x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x is equal to y plus one था ना, तो y की वैल्यू माइनस टू प्लस वन, तो x की वैल्यू हमारे पास आ गई माइनस वन, ठीक है। तो x की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस वन, y की वैल्यू माइनस टू है, तो यानी कि पॉइंट क्या बनेंगे, double points, double points. तो मैंने आपको बोला था double points को हम x और y ऐसे लिख सकते हैं ना, तो इसकी यानी कि वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे x की जगह हम लिख देंगे माइनस वन एंड y की जगह हम लिख देंगे माइनस टू, तो ये हमारे पास आ जाएंगे double points. तो ये आ गया हमारे पास double points. तो अब हम निकालेंगे करली स्क्वायर, क्योंकि अभी हमने नेचर निकालना है ना, तो नेचर के लिए मैंने आपको बोला था आप सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालोगे। तो यहाँ पर जब हम इसको करेंगे डबल डेरिवेटिव, किसको, इस वाले को करेंगे डबल डेरिवेटिव, तो यहाँ से क्या बन जाएगा six x plus four, with respect to x कर रहे हैं तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्स एक्स प्लस फोर, तो यहाँ पर बन जाएगा six x plus four. And जब हम निकालेंगे curly square f over curly y square, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास, इस वाले को हम करेंगे डबल डेरिवेट, तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, वाई के साथ कर रहे हैं तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस टू, तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा माइनस टू। और हमने एक और चीज़ निकालनी, क्योंकि मैंने आपको पांच चीज़ें बताई थी, हमने दो यूज़ कर ली हैं, दो ये आ गई, अभी हम एक और निकालेंगे यहाँ पे, वो है curly square f over curly x curly y. और मैंने आपको बोला था जो first order derivative of x with respect to x होगा ना, पार्शियल डिफरेंशिएट, आप उसको ही वाई के साथ कर दोगे दोबारा से, तो आपके पास इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो जब आप इसको वाई के साथ करोगे ना, तो, तो यहाँ पे देखो आप वाई वाली टर्म को करोगे ना, तो वाई वाली टर्म सिर्फ यहाँ पे आ रही है, तो यहाँ पे आपका जब इसको करोगे तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा टू। बट कुछ ऐसे केस भी होंगे जहाँ पर यहाँ पर ना आपके पास कोई भी वैल्यू y की नहीं आएगी, तो आपने उस केस में यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या कर देनी है, ज़ीरो कर देनी है। और ज़्यादातर केसेस में शायद ये ज़ीरो ही आती है, मैंने क्योंकि ज़्यादातर जो भी क्वेश्चन किए उनमें ज़ीरो ही आ रही थी। इस केस में यहाँ पर अभी टू आ रही है ना, तो यहाँ पर आ जाएगा टू।
अब हम इसको वो डी वाले फॉर्मूले में पुट करेंगे ना, पर उस फॉर्मूले में पुट करने से पहले मैंने आपको बोला था यहाँ पर आप एक्स, जहाँ पर भी आप यहाँ पर एक्स या वाई की जो वैल्यू आएगी ना, आपने उसमें ये वाले double points जो हैं आपने वो पुट करने हैं और तो फिर इसको सोल्व करना है। तो यहाँ पे तो आ नहीं रहा एक्स और वाई कुछ भी, और यहाँ पर भी नहीं आ रहा एक्स और वाई, यहाँ पर आ रहा है तो आप एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दोगे। तो यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, curly square f over curly x square. ये एट हम पॉइंट निकाल रहे हैं minus one and minus two पे, ठीक है, at minus one and minus two पे हम निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर x की वैल्यू को हम पुट करेंगे क्योंकि y की वैल्यू तो आई नहीं, तो यहाँ पर x की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी plus four minus six plus four is equal to minus two, यानी कि curly square f over curly x square की जो वैल्यू आई है वो क्या है, माइनस टू। तो अब हम इसको फॉर्मूले में पुट करते हैं और इसका नेचर को चेक करते हैं कि ये इसका नेचर क्या है। मैं इसको यहाँ पे कर रहा हूँ, तो इसका जो फॉर्मूला लिख देता हूँ पहले मैं, नेचर निकालने के लिए, डी को निकालने के लिए क्या करते हैं हम, जो curly square f over curly x curly y है ना, उसका हम स्क्वायर कर देते हैं, इसमें से हम माइनस कर देते हैं, ये मैंने ऊपर लिखा हुआ है फॉर्मूला, ठीक है, इसमें से हम माइनस कर देंगे curly square f over curly x square. मैंने आपको बोला था जो सेकंड ऑर्डर वाले होंगे हम उनको प्रोडक्ट करके इसमें से माइनस कर देंगे, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर अभी हम सीधे वैल्यूज़ को पुट करेंगे। तो यहाँ पर देखो इसकी जो वैल्यूज़ है, वैल्यू है वो हमारे पास है यहाँ पे, ये है टू, ठीक है, इसकी वैल्यू हमारे पास टू दी हुई है ना, तो हम जब टू का स्क्वायर करेंगे तो ये बन जाएगा फोर माइनस, अब हम निकालेंगे इन दोनों का प्रोडक्ट, तो इसकी वैल्यू है माइनस टू और इसकी वैल्यू भी आई है माइनस टू, दिख रहा है क्या आपको, सॉरी। तो देखो इसकी वैल्यू भी है माइनस टू और इसकी वैल्यू भी आ गई है माइनस टू। अब हम जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वो बन जाएगा फोर, और यहाँ पर माइनस जो है फॉर्मूले वाला है, तो यानी कि four minus four is equal to zero. अब देखो जो डी की वैल्यू है वो ज़ीरो आई है, तो मैंने अभी आपको यहाँ पर तीन केस बताए थे। देखो डी की वैल्यू जब ज़ीरो आती है तो उसका उस केस में हम क्या इसको लेते हैं cusp या तो conjugate point. तो मैंने आपको बोला था ज़्यादातर केसेज में हम cusp ही लिखते हैं। तो ठीक है, डी की वैल्यू जो वो ज़ीरो आ गई है, तो इसका मतलब क्या है, ये है cusp. तो जो पॉइंट है ना minus one and minus two, ये क्या है, इज़ अ cusp, ठीक है। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर अगर ज़ीरो से जो है वो बढ़ जाती है डी की वैल्यू, तो आपने उसको Node लिखना था या तो conjugate point पर, ज़्यादातर केसेज में हम इसको Node ही लिखते हैं, और जब छोटा होता था वो तो हमेशा conjugate point ही होना था, ठीक है। तो आई होप अभी आपको समझ में आ गया होगा ये कंसेप्ट। इसको एक और मेथड भी है इसको सोल्व करने के लिए, उसमें हम ओरिजिन को शिफ्ट करते हैं, but this method is very easy, so मैंने इसलिए आपको ये वाला मेथड ही बताया है। तो आई होप आपको ये वाला मेथड क्लियर हो गया होगा। So thanks for watching this video. और हाँ, मैंने अभी तक जितने भी कंसेप्ट कराए ना इस बुक के, या तो जो दूसरी बुक है, अगर आप उनको भी पढ़ लेते हो ना, एग्जाम में आप उस पेपर को फाड़ के आ सकते हो। तो ये तो था बहुत ही ज़्यादा ईजी सा concept. So thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।